Happy birthday to you.
बहुत बहुत स्वागत है आप सबका, देख रहे हैं ज्योतिष दिशा सत्य की स्पेशल। आज दिनांक 13 फरवरी को जन्म पाए लोगों की पूरी कहानी लेकर के मैं हाजिर हूं, आपका AstroFriend Santosh Santoshi. और आज जो हम आपको बताने जा रहे हैं, आज अगर दिनांक 13 फरवरी को आपका जन्म हुआ है तो क्या ऐसा उपाय करके आप पूरे वर्ष को शुभ कर लें। आपकी शिक्षा कैसी रहेगी, आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, आपका, आपकी मैरिड लाइफ कैसी रहेगी, किस महीने में प्रॉफिट है, किस महीने में लॉस है, कब कौन सा एग्जाम आपको अच्छे अंक दिलाएगा, सारी जानकारी एक जगह यहीं पर मैं लेके आ जाता हूं और आप इसे शेयर भी कर सकते हैं। अब भाई मान लीजिए आपके जीजा जी का आज जन्मदिन है, आपकी दीदी की आज मैरिज एनिवर्सरी है, आपके भाभी, आपकी भाभी आज ही के दिन आई थी क्या आपके घर, उन्हें विश करिए ना। इस वीडियो का लिंक कॉपी करिए और पेस्ट करिए उनकी आईडी पर, उनके व्हाट्सएप पर, उनके फेसबुक मैसेंजर पर, कहीं पर भी, और देखिए वो कितनी खुश होती है। तो आप सबको जन्मदिन की बहुत सारी शुभकामनाएं। सबसे पहले love you all, take care, खूब ख्याल रखिए अपना। और आज अगर आप पैदा हुए हैं तो आपकी शिक्षा के बारे में मैं बताता हूं। दिनांक 13 फरवरी को जन्म पाए लोगों की शिक्षा इस साल बहुत अच्छी रहेगी। अब आप समझदार हो गए हैं, लिहाजा अब आप लापरवाही नहीं करेंगे, अच्छे से शिक्षा ग्रहण करेंगे। ये शिक्षा का स्तर आपका अपने आप बढ़ता चला जा रहा है। जून जुलाई के बाद थोड़ा सा मन भटकेगा, लेकिन अगस्त आते आते फिर से आप सही ट्रैक पे आ जाएंगे। ये आपके चेहरे की चमक अलग ही दिखाई देगी। अगर आप दिनांक 13 फरवरी को जन्म पाए हैं तो व्यापार आप कैसा करेंगे? इस वर्ष व्यापार में बड़े फैसले आपको परेशान कर सकते हैं। ओवर कॉन्फिडेंस घाटा दे सकता है। जून जुलाई में बड़ा लॉस हो सकता है। अगस्त आते आते थोड़ा कुछ टेक्निकल कानूनी अड़चनों में आप उलझ सकते हैं, परेशान हो सकते हैं। अगर आप दिनांक 13 फरवरी को जन्म पाए हैं तो व्यापार की स्थिति को सामान्य रखने के लिए बहुत परिश्रम करना पड़ेगा। 13 फरवरी को जन्म पाए लोगों की प्राइवेट नौकरी का स्तर जो बढ़ने जा रहा है वो अनएक्सपेक्टेड है। एकदम से प्रमोशन होगा और 40 से 50% का जंप आएगा। 10 लाख के पैकेज की जगह 15 लाख का पैकेज होने जा रहा है। विदेश के अवसर अगस्त में मिल जाएंगे।
नौकरी में चेंज अप्रैल और जुलाई में है, कोशिश करिएगा, सफलता मिल जाएगी। गवर्नमेंट सेक्टर, बॉस के साथ नोकझोंक बहुत होगा। फ़रवरी तो बहुत स्ट्रेस में जाने वाला है। अभी ना स्थानांतरण के लिए सोचिए और ना प्रमोशन के लिए सोचिए, अभी सिर्फ मेहनत के बारे में सोचिए। हाँ, ज़मीन वगैरह का सौदा अगर किए थे तो उसमें आज स्थिति इस वर्ष ठीक रहेगी। जुलाई अगस्त बहुत अच्छा जाएगा, सौदे आपके मैच्योर होंगे, नया मकान लेने का संयोग बनेगा। बेटा और बेटी की शादी अगस्त के बाद संभव है। गवर्नमेंट सेक्टर के बाद मैरिड लाइफ, अगर आप दिनांक तेरह फ़रवरी को जन्म पाए हैं और शादीशुदा हैं तो इस वर्ष आपके जीवन में नन्हे मेहमान का आगमन जुलाई में होगा या नवंबर में होगा। बीच में उम्मीद बहुत कम लग रही है। दिनांक तेरह फ़रवरी को जन्म पाए लोग मैरिड लाइफ में खुशहाल रहेंगे, एक दूसरे के विश्वास को जी लेंगे, शुभता का आगाज करेंगे। दिनांक तेरह फ़रवरी को जन्म पाए लोगों की स्थिति लव लाइफ में भी बड़ी रोमांटिक रहेगी। अप्रैल और जुलाई नया कोई जीवन में आ सकता है। अच्छा, अगर कुछ दिक्कत चल रही थी तो पैचअप की संभावना बहुत रहेगी। तो बहुत सकारात्मक दृष्टि से मैं देख रहा हूं आपकी लव लाइफ को भी, आपकी मैरिड लाइफ को भी। Wish you all all the very best. स्वास्थ्य, स्वास्थ्य के मामले में पेट और सांस की दिक्कत ज़्यादा परेशान कर सकती है। इन दोनों पक्षों पर अपने आप को संयमित रखने का बहुत ज़रूरत है, जिससे थोड़ा सा अपने आप को आप मजबूती के साथ आगे लेके जा सकें। नेक्स्ट, थोड़ा स्वास्थ्य को लेकर के एक और बात मैं बता दूं, जुलाई और अक्टूबर में दुर्घटना के संकेत दिखाई दे रहे हैं। वाहन आदि चलाते समय सावधानी जरूर बरतिएगा। दिनांक तेरह फ़रवरी को जन्म पाए लोग क्या उपाय करें? हर मंगलवार शनिवार को सुंदरकांड का पाठ करना है और हनुमान मंदिर जाना है पूरे साल। जब भी ये कार्यक्रम देखें उसके बाद मंगलवार शनिवार उपाय शुरू कर दें। अगर आज आपकी शादी की सालगिरह है तो मैरिज एनिवर्सरी वालों के लिए तीन शनिवार कच्चा उड़द और शहद मंदिर के पुजारी को देना शुभ होगा। बहुत शुक्रिया आप लोगों का, बहुत आभार, आपने हमें इतना प्यार दिया है। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके लोगों को रिकमेंड भी कर सकते हैं। हर सुबह rashifal लेकर आते हैं, ब्रह्मास्त्र लेकर आते हैं, आपके लिए कल्चर वैली स्कूल लेकर आए हैं। और इस स्कूल के बारे में कोई भी जानकारी जानना हो अगर आपको, तो पटना में हम रहेंगे दिनांक 21, 22, 23 फ़रवरी।
आप पटना में हमसे मिल सकते हैं। नंबर आपके सामने फ्लैश हो रहा है, निन्यानवे दस उनतीस अट्ठारह पचास, nine five six zero four four seven zero zero zero, nine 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 zero two four zero nine nine, ये हमारे नंबर्स हैं। कॉल करें और अपॉइंटमेंट फिक्स करें। और हाँ, सत्रह फरवरी तक गाजियाबाद में हूँ। Thank you, नमस्कार। क्या आप प्ले स्कूल खोलने के लिए सोच रहे हैं? क्या आपने कभी सोचा है कि कोई एक प्ले स्कूल के आप मालिक बने? यदि हाँ, तो आपके शहर में हम आपको एक मौका देने जा रहे हैं। जी हाँ, हम आपको एक फ्रेंचाइजी ऑफर करते हैं जिसका नाम है कल्चर वैली इन्फ्यूजिंग गॉड। क्या है ये, सारी जानकारी के लिए जो नंबर चल रहा है इस पर आप कॉल करिए और एक अच्छी संस्था के मालिक बनिए।
के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिए।